आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड्स, हमारा प्रश्न है, भारत में बायोगैस उत्पादन की प्रौद्योगिकी का विकास किसके प्रयासों से हुआ? तो हमारा उत्तर है, भारत में बड़े पैमाने पर क्या हुआ था? भारत में बड़े पैमाने पर पैमाने पर गोबर से बायोगैस के उत्पादन की तकनीक, गोबर से बायोगैस उत्पादन की जो तकनीक थी वह खाद्य ग्राम या भारतीय कृषि पहला दो के प्रयासों से हुआ था। पहला है भारतीय कृषि अनुसंधान संस्था, भारतीय कृषि अनुसंधान अनुसंधान संस्था तथा दूसरा है खादी और या दूसरा है खादी और ग्राम उद्योग, खादी और ग्रामोद्योग ग्रामोद्योग आयोग। इन दोनों से क्या हुआ था कि जो बायोगैस थी उसकी प्रौद्योगिकी का विकास हुआ था। इनके अनुसार क्या था कि जो बायोगैस थी उसका जो ईंधन था उसे अच्छा ईंधन माना गया या फिर जो उच्च ईंधन रहता है वह माना गया। यह मवेशियों या जो मवेशियों से जो गोबर निकलता है, बायोगैस क्या होता है, आमतौर पर इसको क्या कहते हैं, गोबर गैस भी कहा जाता है। इसका जिसमें किसका उपयोग किया जाता है, जिसमें जो मवेशी रहते हैं, मवेशियों का गोबर या मवेशियों के गोबर का उपयोग करके क्या किया जाता है, मवेशियों के गोबर का उपयोग करके उत्पादित किया जाता है। इसमें मुख्य रूप से कौन सी गैस पाई जाती है, इसमें मुख्य रूप से इनके मीथेन गैस पाई जाती है, मीथेन गैस पाई जाती है, जो कि इसको क्या कहते हैं, इसको जैव ईंधन भी कहते हैं, बायोगैस को जैव ईंधन भी कहा जाता है। जो बायोगैस की प्रक्रिया है वह क्या होती है, वह दो चरणों में पूर्ण होती है। दो चरणों में पूर्ण कैसे होती है कि जो इनके चरण क्या है, पहले तो होगा अम्ल निर्माण, पहले क्या होगा, अम्ल निर्माण होगा। फिर क्या होगा अम्ल निर्माण स्तर के बाद? फिर होता है अम्ल निर्माण स्तर और मीथेन निर्माण स्तर। जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसमें कौन सी गैस होती है, इसमें मीथेन गैस होती है। मीथेन निर्माण स्तर। तो प्रथम में क्या होता है, गोबर में जो मौजूद अम्ल होते हैं उसके निर्माण करने के लिए बैक्टीरिया के समूह द्वारा कचरे में मौजूद जो बायोडिग्रेडेबल कॉम्प्लेक्स होते हैं वह सक्रिय हो जाते हैं। और फिर क्या होता है कि उसमें मुख्य उत्पाद क्या होते हैं, ऑर्गेनिक एसिड, और इसीलिए इसे एसिड फॉर्मिंग स्तर कहा जाता है। इसमें क्या होता है, ऑर्गेनिक एसिड और ये सभी होते हैं, तो इसीलिए क्या इसे क्या जा, कहा जाता है, अम्ल स्तर। और फिर एसिड फॉर्मिंग स्तर भी कहा जाता है। दूसरे स्तर में क्या होते हैं, जो मीथेनोजेनिक बैक्टीरिया होते हैं। क्या होते हैं, मीथेनोजेनिक बैक्टीरिया होते हैं। वह किसका निर्माण करते हैं, वह मीथेन गैस बनाने के लिए एसिड, जो ऑर्गेनिक एसिड को क्या कर देते हैं, उनके ऊपर सक्रिय किया जाता है, जिससे क्या होता है कि बायोगैस का निर्माण होता है। और हमें बायोगैस के लिए क्या क्या चाहिए, हमें चाहिए गोबर चाहिए, इसके अलावा मल, गोबर, गोबर हो गए, कचरा हो गया, और मुर्गी तथा मुर्गियों की बीट हो गई, और कचरे को भी इस्तेमाल किया जाता है, जो कृषि का जो कचरा हो गया उन सभी को इस्तेमाल किया जाता है। तो यह हो गया हमारा प्रश्न का उत्तर। और हमारे प्रश्न का उत्तर क्या हो गया कि जो भारतीय अनुसंधान संस्था तथा भारतीय कृषि अनुसंधान संस्था तथा जो खादी और ग्रामोद्योग आयोग है, इन दोनों के द्वारा क्या हो जाता है, इन दोनों ने क्या किया था कि भारत में बायोगैस उत्पादन की प्रौद्योगिकी का विकास जो भारतीय कृषि था, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्था तथा खादी और ग्रामोद्योग आयोग ने क्या किया था, इन दोनों का बायोगैस का विकास किया था। धन्यवाद दोस्तों, आशा करती हूँ कि आपको इस वीडियो को समझ आया होगा।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।